नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. आज हमारे साथ हैं पैगाम टीम के कार्यकर्ता जो कि रामवीर सिंह जी हैं और अजय हितैषी जी हैं। पैगाम टीम ने जो है हमेशा से समाज को जागरूक करने का काम किया है, हमेशा से समाज के मुद्दों को उठाया है, खासकर S C, S T, O B C और माइनॉरिटी वर्ग के मुद्दों को ये उठाते आए हैं और लगातार जगह-जगह पर ये प्रोग्राम भी करते आए हैं। तो आज सर अब क्या कुछ है प्रोग्राम जिसके लिए आप लोग आए हैं और जिस, अ, क्या कुछ प्रोग्राम होने वाला है बीस इक्कीस जुलाई को?
हाँ, सबसे पहले पूजा मैम आपको नमस्कार। हमारा मुद्दा एक है कि सबसे पहले भारत में बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए, EVM बंद होनी चाहिए। क्यों विदेशों में, जापान में भी EVM जो है बैन कर दी गई है, बैलेट पेपर से चुनाव होते हैं, तो क्यों ना हमारे भारत में भी बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए। तो ये हमारा मुद्दा है। और बीस इक्कीस जुलाई को हमारे तीन संगठन इसमें कॉन्स्टिट्यूशन क्लब दिल्ली में मीटिंग करने जा रहे हैं। तो इसमें डब्ल्यू टी पी है और पैगाम है और O B C front of India, ये तीनों मिलकर के बीस इक्कीस जुलाई को अपना जो है कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में प्रोग्राम कर रहे हैं। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा भारतवासियों से कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँचें और पैगाम के अप-, JANHit AWAZ चैनल के द्वारा मैं पूजा मैम का भी धन्यवाद करता हूं कि आप बहुत अच्छे एंकरिंग करते हैं और आप सभी लोग पधारें बीस इक्कीस जुलाई को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया यहाँ दिल्ली में। तो आप सभी का वेलकम है। जय भीम, जय भारत, जय पैगाम, जय भारत।
तो अजय जी, आप भी कुछ कहना चाहते हैं तो बताइए, कौन-कौन लोग यहाँ पर जुटेंगे, कौन-कौन लोग शामिल रहेंगे इसमें?
सबसे पहले तो JANHit AWAZ के सभी साथियों का मैं दिल से धन्यवाद करता हूं। ये हमारा जो कार्यक्रम है कॉन्स्टिट्यूशन क्लब दिल्ली में है और ये सेमिनार दो दिन का है हमारा, और दो मुद्दे रखे गए हैं। ये हमारी इसमें दो मुद्दे हैं। एक तो पहला मुद्दा है जातिगत, जातिगत जनगणना होनी चाहिए, पहला मुद्दा। दूसरा मुद्दा है हमारा कि EVM पर बैन होना चाहिए और बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए भारतवर्ष में। ये दो मुद्दों को लेकर हम कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में दो दिन का एक सेमिनार हम लोगों ने रखा है, जिसमें हम पैगाम ऑर्गेनाइजेशन पैगाम के लोग हैं और डब्ल्यू टी पी और OBC front of India, ये तीनों ऑर्गेनाइजेशन मिलकर वहाँ पर एक कार्यक्रम आयोजित कर रही हैं। और मैं सभी जो मुझे सुन रहे हैं, मैं हाथ जोड़कर उनसे निवेदन करता हूँ कि वो 20 और 21 तारीख को 2 बजे से लेकर 8 बजे तक हमारा कार्यक्रम चलेगा। आप सभी सम्मानित साथी से हाथ जोड़कर निवेदन है कि आप उस कार्यक्रम में आकर उस कार्यक्रम की शोभा को बढ़ाएं और जो हमारे मुद्दे हैं उन मुद्दों पर आके सभी जो वक्तागण हैं, जो हमारे समाज में अग्रणी श्रेणी में बैठने वाले लोग हैं, मैं उनको निवेदन करता हूं कि आप सब लोग आइए और अपने अपने विचारों को वहां पर रखकर, और जो वहां पर लोग होंगे, जो वहां उपस्थित दर्शक होंगे, उनको अपने विचारों से अवगत कराएं। तो यही मैं आपसे प्रार्थना करता हूं। एक बार पुनः मैं आपको हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि 20 और 21 तारीख को कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में दो से दो बजे से लेकर 8 बजे तक कार्यक्रम आयोजित होगा, जिसमें हम लोग बीच में एक लंच का भी प्रोग्राम रखा है और लंच के बाद में सब लोग एक सबका अभिवादन होगा, स्वागत होगा, स्वागत के बाद सब लोग अपने अपने घर जाएंगे। यही हमारा एक कार्यक्रम रखा है मैडम।
ठीक है, तो इसका समय क्या रहेगा सर?
जी, इसका समय है दो, दो, दो बजे से 8 बजे तक का है।
तो इसमें सभी प्रकार से छात्र भी शामिल रहेंगे क्या?
जी बिल्कुल, छात्र भी छात्र तो देखिए भारत की रीढ़ की हड्डी है, क्योंकि पढ़े लिखे बच्चे तो रीढ़ की हड्डी हैं, और छात्र ही नहीं सभी सभी जो भारतवासी हैं, तमाम भारतवासियों को हम हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि वो सब आएँ। इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है किसी की, ये सबका कार्यक्रम है, सब लोग आएँ। और ये दो मुद्दों को लेकर हम आगे आए हैं, तो इन पर आप सब अपनी सहमति दें हमें आके, हम आपका सहयोग चाहते हैं सभी का।
तो सर इसमें क्या कोई रजिस्ट्रेशन जैसा भी कुछ है कि रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा तब आप जो है वहाँ पे आ सकते हैं?
जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, रजिस्ट्रेशन कोई नहीं है, सब ये फ्री है, इसमें कोई रजिस्ट्रेशन की बात नहीं है। तो ये दो मुद्दे हैं, दो मुद्दों को लेकर हम मैदान में हैं। जो एक EVM का मुद्दा हमने बताया आपको और दूसरा है जातिगण का, जातिगत। तो अब ये इन मुद्दों को लेकर हम लोग आए हैं और इन मुद्दों पर ही चर्चा पूरे दिन वहाँ चलेगी। और जो भी वक्ता, जो भी भाई, जो भी वहाँ आना चाहते हैं, वो हमारे जो टीम है वहाँ पर सिस्टमैटिक्स तरीके से हमारे लोग होंगे, वॉलंटियर होंगे, जो भी बोलना चाहे इस मुद्दे पर वो हमें अपना नाम लिखाए पहले, हम उसको फिर मौका देंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो आप लोग ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वहाँ जुटें और शिरकत करें। 20-21 के दो दिवसीय प्रोग्राम में ज़रूर पहुँचें, क्योंकि ये बहुजनों के लिए बहुत बड़ा प्रोग्राम है और जितने भी ज़्यादा संख्या में लोग जुटेंगे, कहते हैं ना, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। तो आप लोग आएँ और शिरकत करें और इसमें हिस्सा लें। जिस तरीके से बहुसंख्यक समाज की हकमारी हो रही है, जिस तरीके से उनकी वाजिब हिस्सेदारी के लिए ये प्रोग्राम रखा गया है। तो आप लोग ज़रूर आएँ और ज़रूर वहाँ पे वक्ता लोगों को, वक्तागणों को सुने कि किस तरीके से दो जो टॉपिक रखे हैं बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, उसको आपको जानना और समझना बहुत ज़रूरी है। तो ज़रूर ज़रूर शिरकत करें। बीस इक्कीस का प्रोग्राम है, कोई इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं है। सुबह के ये आपको दो दो बजे से आठ बजे तक ये प्रोग्राम चलेगा, इसमें लंच भी है और आप ज़रूर आएँ। और साथ में आप ये देख सकते हैं कि ये इनविटेशन कार्ड है, इसमें तीन जो संगठन है वो सक्रिय रहेंगे, we the people, Paigam, OBC front of India. और ज़रूर इनको सुने और ये जो मुद्दे हैं वो बहुजन समाज के मुद्दे हैं, जिस तरीके से बहुजन समाज की हकमारी हो रही है उसी के टॉपिक्स उठाए गए हैं, तो ज़रूर शिरकत करें। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे प्रोग्राम में आकर ये बताने के लिए। तो आप लोग ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वहाँ पहुँचें और शिरकत करें। इसी के साथ देखते रहिए Janhit Awaz. मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ मैं पूजा, दिल्ली।